Hello everyone, welcome to my channel triple five tarot. I hope आप सभी अच्छे एंड पॉजिटिवली सोच रहे हैं। तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका दिल से धन्यवाद। Thank you so much. Reading current energies के लिए, currentfeelings के लिए कि आपके पर्सन इस वक्त क्या फील कर रहे हैं वो जानने की कोशिश करते हैं। अ, अलग ही तरह की एक हैवी भी पॉजिटिव भी एक अलग ही इमोशंस के साथ एक फीलिंग है जब भी मेडिटेशन करके मैं बैठी हूँ। तो let's see कि एनर्जी क्या आ रही है। और यस, जिनको कॉल मैसेजेस आए हैं उनके लिए मैं बहुत खुश हूँ। और रीडिंग कमेंट में thanks मुझे बोलने से अच्छा है आप यूनिवर्स को thank करें, क्योंकि सबसे ज़्यादा यूनिवर्स आपके साथ है। ये फीलिंग मुझे बहुत ज़्यादा है। जैसे जो जो भी चीज़ आपके लाइफ में हो रही है ना, जो भी आपको साइंस मिल रहे हैं, सिंक्रोनिटीज़ मिल रही है, जो भी एंजल नंबर दिख रहा है, जो भी मुझे बहुत दिख रहा है, मतलब कुछ चीज़ें, तो सब यूनिवर्स का कमाल है लिटरली। आपके जैसे ना सुनी जा रही हो, आपको समझा जा रहा हो और आपको बदला भी जा रहा है। जो भी आप चाहते हैं ना वो अलग तरीके से देने के लिए आपको समझाया जा रहा है। तो ऐसा लग रहा है कि यूनिवर्स आपके साथ है, आपके पास खड़ी है, आपके आपको ना जैसे एक मदर यूनिवर्स बोलते हैं ना, मदर की तरह एक गाइड कर रही है, आपको समझा रही है, संभाल रही है, आपको सहारा दे रही है। वो वाली फीलिंग बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, एकदम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। और जिन जिनके कमेंट्स हैं कि लिटरली जब भी रीडिंग सुनते हैं उनको हीलिंग फील होती है। लिटरली मुझे बहुत यूनिवर्स को thanks करने का मन करता है, क्योंकि मेरा इंटेंशन ही वही है, इनडायरेक्टली सही, छोटे से लेवल से ही सही आपकी हीलिंग हो जाए। और CandleWaxReading इसीलिए करती हूँ। बहुत मेहनत लगती है, बहुत हैवीनेस एनर्जी होती है, लेकिन आपके लिए इतना बनता है लाइक ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं, बाकी के रिचुअल्स कंप्लीटेड। और जब भी फ्लेम जलाऊँ, फ्लेम के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कीजिए और आपके पर्सन के ऊपर, ताकि आपको उनकी फीलिंग्स जानने का मौका मिले। हाँ, सो सबसे पहली चीज़ तो एकदम ख़ास फील हो रही है ना कि इस रीडिंग के दौरान आपको ना पानी पीने का अचानक से लाइक रीडिंग स्टार्ट होने से पहले या रीडिंग कर सुनते वक्त अचानक से लगे कि बहुत प्यास लग रही है, पानी पीने का मन कर रहा है कैसे भी करके। वही वही फीलिंग है कि जैसे मुझे फील हुआ ना कि अचानक से फ्लेम बंद होने, इसलिए मैंने सोचा कि वापस मुझे शायद मैस्टिक जलानी पड़ेगी, लेकिन फ्लेम तो जल गई। तो कॉन्सेंट्रेट फ्लेम के ऊपर।
<laughs> इमोशंस देखा आपने? फ्लेम, यही फील हो रहा है मुझे, स्ट्रांगली फील हो रहा है ना कि यू नो रात को ना एक इमोशनल एनर्जी होती है इनकी, जहाँ पे एकदम शांत रहने का मन करता है, शांत रहने का, उस चांद को देखने का मन करता है, तो क-, कुछ आपकी फ़ोटोज़ देखने का। ये, ये जो दो, दो डॉट्स हैं ना एक दूसरे के पीछे पीछे जैसे चल पड़े ना, मुझे ऐसा लगा कि ये अभी आपके लिए ना जैसे तड़प रहे हो, आपके लिए आपके पास आना चाहते हो। थ्री डॉट जुड़ गए, मुझे थ्री नंबर कुछ सिग्निफिकेंट लग रहा है, जैसे कि ट्रिपल थ्री एंजल नंबर आपको काफ़ी दिख सकता है। थ्री डेज़ में आपको उनका कॉल मैसेज आ सकता है। ये वाली फीलिंग मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यस, देखिए ना, दो डॉट्स एकदम जुड़ रहे हैं। ये आपको ना बहुत इमोशनली बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत इमोशनली। किसी लाइक चांद को देखना, तो कहीं सॉन्ग्स में अ, आपकी फीलिंग होना, किसी अ, कुछ देख रहे हैं ना, वेब सीरीज़ देख रहे हो या किसी भी चीज़ वीडियोस देख रहे हो या कुछ भी पढ़ रहे हो, कहीं पे भी ना जैसे ना आपकी फीलिंग स्ट्रांग है, मतलब वो पढ़ कुछ रहे, देख कुछ रहे, स्पेशली चांद को देखना, आपकी फ़ोटोज़ देखना या आपकी वो मेमोरीज़ याद करना, वो फीलिंग मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील हो रही है। और इसमें ना एक अजीब ही अ, मतलब एक अजी-, अजीब सी कशिश है, एक कनेक्ट है उस फीलिंग में। बहुत इमोशनल होते हैं जब भी आपके बारे में सोच रहे हैं। एल लेटर बना हुआ है, इस बहुत अ, अलग ही फीलिंग है, जैसे कि अपने आप से ही भागो, भाग रहे हो, लेकिन इस दुनिया के शोर में जब रात को कोई भी चीज़ का बहाना नहीं हो, जैसे काम का हो, दोस्त हो, ये हो वो हो, कोई भी चीज़ का बहाना नहीं हो, और बहाने होते हुए भी एक रात का एक वो वक्त, एक ख़ास वक्त जिसे आपके लिए ही हो, उस वक्त या तो ज़बरदस्ती वो कुछ करना नहीं चाहते, या तो वो पर्पसली ना आपके ख्यालों में ही रहना चाहते हैं। मुझे ना एक स्वान की फीलिंग आ रही है, मुझे लग रहा है कि आपको ना, अ, कहीं से भी एक, अ, स्वान की पिक्चर दिखी हो, स्वान की पिक्चर दिखी हो, एकदम वाइट कलर का जो ऐसा स्वान है ना, उसकी पिक्चर दिख रही हो। वाई लेटर वी लेटर बन रहे हैं, सेवन नंबर।
कनेक्शन ऑब्वियसली सोल का है, तो एनर्जीज मिरर हो रही है। एनर्जीज़ का ना एक अलग ही इम्बैलेंस फील हो रहा है, जैसे कि आपकी तरफ से कोई मूवमेंट ना होना, एक फीलिंग ना होना, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील हो रहा है। मुझे एक दूसरी भी स्ट्रॉन्ग फीलिंग है कि जिनका कांटेक्ट हो रहा है, हुआ है या हो रहा है, मतलब है ऑलरेडी, उनमें ना बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स की एनर्जी है, क्योंकि ये जिसके साथ भी है उनमें ना मुझे आर्ग्यूमेंट्स दिख रहे हैं, ये चिड़चिड़ाहट दिख रही है, मिसअंडरस्टैंडिंग दिख रही है। तो रिक्वेस्ट है जो लोग कांटेक्ट में है वो बहुत ज़्यादा सोच समझ के बात करें। मतलब सिचुए ब्रिंग सिचुएशन लव वाला जो मूनोलॉजी का कार्ड है ना, वो वाला है। मतलब आप अगर प्यार की फीलिंग में नहीं हो ना तो फिर आप बात ही मत करो उनसे फ़िलहाल, क्योंकि कमिटमेंट और ये हुआ, ये किया नहीं, वो नहीं, ये की वो की, ये तो प्लीज़ बात मत कीजिए। अगर आपको भी एकदम रोमांटिक फील करना है और सब है ना, तो ही इनसे बात कीजिए, क्योंकि ये इनका मूड बहुत इस लेवल पे बहुत अच्छा है। एक अलग ही एक रोमांस, एक कनेक्ट फील कर पाते हैं आपसे। और अगर वो नहीं मिल पाता या कुछ भी चीज़ वो फीलिंग ही नहीं मिल पाती ना, तो वो किसी पे भी फ्रस्ट्रेशन है। हालांकि वो सबको ऐसे नहीं बता सकती भाई ये फीलिंग्स एग्जैक्टली है, बट वो फीलिंग में ना वो अजीब सा फ्रस्ट्रेशन है उनको। स्पेशली जो लोग nocontact सिचुएशन, सेपरेशन वाली लोग हैं ना, उनमें सब फील हो रहा है ना कि बहुत ही ज़्यादा कनेक्ट है। और यहाँ पे अगेन उनको एक बंधा हुआ फीलिंग है कि जो भी जिस सिचुएशन में, स्पेशली थर्ड पार्टी सिचुएशन जो भी उनके लाइफ में है, वहाँ पे बहुत मतलब ऐसे ना पकड़ के रखा है, बहुत ज़्यादा नज़र रखी है, ऐसी वाली फीलिंग है। लेकिन जितना वो खींच रहे हैं उतना आप भी खींच रहे हैं, आपका सोल खींच रहा है उनको। और ख़ास करके जो आप आप फ़िलहाल जो एक अलग ही स्पिरिचुअल कनेक्ट में आ गए हो, अलग ही लेवल का आपका एक ऑरा बढ़ गया है, वो उनको ज़्यादा खींच रहा है। उनको जाने अनजाने में ना एक आपकी तरफ अलग पुल फील होता है, और उनकी जो जो सिचुएशन में बंधे हुए हैं या बांध के रखे हुए हैं या जिम्मेदारी है या फिर मजबूरियाँ हैं, वहाँ पे एक अलग है कि भाई ये मेरी जिम्मेदारियाँ हैं, ये मेरी मतलब ज़रूरत है या जो भी है, वो फिर वहाँ पे अलग खिंचाव है, वहाँ पे अलग ही एक मतलब खींचा जाता है।
तो वो उसमें ना जैसे कि कोई इंसान जैसे ना दो चीज़ों में बटा हुआ सा या खींचा हुआ सा फील करता हो, वो फीलिंग है। लेकिन इस बात जब सोचते हैं कि अगर आपसे बात नहीं भी हो रही है, लेकिन आपकी मेमोरीज़ जो भी अगर आपने साथ बिताए पल है, ख़ास करके आपके पर्सनल पल है, इंटीमेट पल है, वो बहुत ज़्यादा याद आते हैं। और अगर नहीं है आपके बीच ऐसे पल तो उसको इमेजिन किया जाता है बहुत ज़्यादा। वो फीलिंग मुझे बहुत, आप देख सकते हैं, फीलिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। मुझे समय ऐसा लग रहा है कि ये इमेजिनेशन में बेबीज़ का बारे में सोचते हैं कि ये रिश्ता आगे बढ़े, एक बच्चे के बारे में सोचे या कुछ भी। और अगर आप लोग ऑलरेडी मैरिड थे और बच्चे बच्चे के बारे में भी आपका एक कुछ प्लानिंग था, सोच था या बच्चे थे आपके, तो उस बारे में भी सोचा जा रहा है। समा फील बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली हो रहा है। पैशन और जो फीलिंग है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, रोमांटिक सी है और एक शांत है। अपनी गलती का एहसास है, अपनी मजबूरी का एहसास है, लेकिन अभी अभी इस चीज़ में ना वो खुद नहीं फील कर पाते कि आपके लिए इतना अलग ही लेवल का कनेक्ट वो कब से फील करने लगे हैं और क्यों, जबकि आपने तो अभी पीछा करना छोड़ दिया है, आपने ना आप कुछ मांग रहे हो ना कुछ कर रहे हो, लेकिन वही चीज़ शायद उनको ज़्यादा खींच रही है। ये मतलब अभी ऐसा समा ऐसा फील है ना कि ये आपकी ना फ़ोटोज़, आपकी मेमोरीज़ इस कदर याद करते हैं या फ़ोटोज़ देखते हैं या आपकी प्रोफाइल्स देखते हैं, जैसे कि मतलब आप इस दुनिया के सबसे खूबसूरत इंसान हो, आप आप ख़ास हो, आप यूनिक हो। आपकी खूबसूरती आपकी मतलब आपके फेस में या आपकी शरीर में या ऐसा नहीं है। आपकी खूबसूरती आपकी आप में है, लेकिन आपकी सोल में है, आपकी आपके प्यार में है, आपकी बातों में है, आपकी केयर में है। ऐसा वाला फीलिंग बहुत ज़्यादा है कि जैसे जिस तरह से आपकी फीलिंग्स हैं, जिस तरह से आपने समझा है, आपने आप देखते हो, आप बात करते हो, आप अटेंशन देते हो, इम्पोर्टेंस देते हो, वो फीलिंग कहीं पे नहीं आ रही है, कहीं पे भी नहीं, ना कंपैरिजन में आ रही है और वैसे भी कहीं दिख नहीं रही है कि जैसे हर जगह पे लाइक ना उनका करियर हो, जॉब हो, बिजनेस हो, थर्ड पार्टी हो, इनकी इम्पोर्टेंस कहीं है नहीं, ऐसा फील होता है। बस एक ही जगह थी वहाँ पे मुझे इम्पोर्टेंस ही इम्पोर्टेंस है, और वहाँ पे <laughs> लुक एट द फ्लेम, वहाँ पे तो ना मतलब ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे उस उस इंसान के लिए फीलिंग बहुत ज़्यादा ना भर भर के उभर जाती है। फीलिंग्स फीलिंग्स मिलते ही फ्लेम एकदम झटपट आ जाती है। <laughs> फीलिंग्स आपके लिए ना अभी से प्यार नहीं, एक रिस्पेक्ट भी है, बहुत एकदम ऐसा लगता है कि काश आप इस पल साथ में हो। बहुत प्यार करे आपको, बहुत प्यार करे, आपके साथ बात करे, एक खूबसूरत पल हो, बहुत ज़्यादा। इसमें उस दुनिया की बंदिशें और वो सब चीज़ नहीं हो। ये बहुत प्रैक्टिकल है, बहुत लॉजिक दिमाग से सोचने वाले हैं, घमंडी है, ज़िद्दी है, सब कुछ है, लेकिन पता नहीं क्यों दिल के मामले में इस बार इस बात बहुत धोखा दे दिया उनको, उनके लॉजिक को। ये समझ नहीं पा रहे कि इतना इतना दर्द, इतना तकलीफ़, इतनी आ, इतनी एहसास कैसे है यार, अजीब ही एहसास है। मतलब इस इंसान के लिए जो मैं इतना खास कभी फील नहीं किया था। बहुत जैसे आपकी हर बात याद आती है, हर बात। इतनी खूबसूरत फीलिंग है ना कि इसी पॉजिटिव नोट पे ना मैं इस रीडिंग को, इस CandlewaxReading को यहाँ पे स्टॉप करना चाहूँगी कि मुझे ये फीलिंग्स के साथ आप आपको उस मेडिटेशन में या एक मेंटल स्टेट में रहना है कि ये आपके लिए लिटरली ऐसा ही फील करते हैं कि आप यूनिक हो, आप ख़ास हो, आपके जैसा कोई नहीं है। एक वो जो एक चाहत है ना आपके लिए, वो बहुत ज़्यादा एक अलग ही लेवल पे उभर रही है और उसी के लिए वो आएंगे, वापस आएंगे। Number three, letter U, letter V, letter I, four number, seven number वो भी दिख रहा है। स्वैन जैसी फीलिंग है एक, क्लाउड, इमोशंस, आउल की फीलिंग भी है। मतलब रातों को मुझे लगता है ये काफ़ी जागते हैं। ग्रेप्स मुझे दिखाई दे रहे हैं कि आपको या उनको कुछ ग्रेप्स पसंद है बहुत ज़्यादा। कनेक्शन जैसे एट नंबर, यस आपको डबल एट नंबर दिख रहा है, double eight, triple eight angel number दिख रहे हैं। आपको फेदर्स दिख रहे हैं, फेदर्स, मोर पंख तो है आपके पास, लेकिन ओवरऑल एक उसकी एनर्जी आप अलग से कनेक्ट कर पा रहे हैं, जिससे वो आपको प्रोटेक्ट कर रहा हो। हम्म। एक स्ट्रेंथ, एक ग्राउंडिंग दिख रही है, समहाउ फील हो रही है मुझे इस ग्राउंडिंग, स्टेबिलिटी। Let's see कि इस ओरेकल डेक से क्या आता है messages.
ओहो, manifestation, yin and yang, soul, फिर भी क्रिएटिविटी, मैंने कहा ना फैमिली, बच्चे बच्चे एकदम फील होते हैं, मुझे फील हो रहे थे। स्पिरिचुअल मैच्योरिटी और वर्दीनेस, द रेनबो रिवाइवर। मैंने कहा कि एक यूनिकनेस है आपके लिए, आपकी आपकी एक जो ऑरा है, आपकी जो एक आपकी फीलिंग है ना, आपकी एक छवि या फिर आपकी आपकी जो एनर्जी है ना, उसको बहुत ज़्यादा मिस किया जा रहा है, क्योंकि वो एनर्जी ना, मतलब इस इसमें एक फिज़िकल का कोई बात ही नहीं है, लाइक वो इंसान कैसे दिखता है वगैरह नहीं है, बस वो एक एनर्जी है जिसको जिसके लिए ना बहुत अट्रैक्शन फील हुआ मुझ रीडिंग में, जैसे कि बहुत ज़्यादा एक फील हो कि ये इंसान ही मैं, ये इंसान ही है जो जैसे ना मेरे लिए बना हो, मुझे समझता हो, वो वाली फीलिंग बहुत ज़्यादा है। बहुत ख़ास है इंसान, क्योंकि जैसे वो मेरे लिए बना हो इसलिए ख़ास है। इनकी स्पिरिचुअल मैच्योरिटी बढ़ रही है। हो सकता है कि आ, उनको भी कहीं ना कहीं एक अंदेशा आ रहा हो, कहीं ना कहीं से गाइडेंस मिलती हो, या कुछ भी ऐसा हो रहा है कि जहाँ से ना उनको फील हो रहा है कि सोल कनेक्शन क्या होता है, या इस इंसान के लिए मुझे क्या फील ऐसा अलग क्यों फील हो रहा है, या फिर उनको ऐसे ट्रिगर्स मिल रहे हैं। मुझे समाव एक एक स्ट्रॉन्ग वाइब ये भी है कि उनकी फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट वाली फीलिंग बहुत ज़्यादा है। वो कार्ड है ना एनर्जी ओरेकल का, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट, हो सकता है कुछ फाइनेंसेस के प्रॉब्लम्स या तो चल रहे हैं या तो कमिंग टाइम में आने वाले हैं, जहाँ पे जैसे ना ये आपके पास आने वाले हैं कुछ प्रॉब्लम्स डिस्कस करने वाले, कि एक वक्त आया कि एक फीलिंग ही छुपाना मुश्किल है, बहाना कोई भी हो, तकलीफ़ कोई भी हो, या फीलिंग्स कोई भी हो, मतलब रोमांटिक फीलिंग्स भी है, लेकिन एक दुख भी शेयर करने की एक बात हो सकती है, माफ़ी मांगने की बात हो सकती है। ये आपके साथ एक ना एक फ्यूचर देखते हैं, एक फैमिली देखते हैं, एक स्टेबिलिटी देखते हैं। उनको लगता है कि जैसे एक फ्यूचर है इस रिश्ते में लिटरली। और क्यों ये रिश्ता ही एक दूसरे को पूरा करता भी है, अधूरा भी करता है। नहीं होता तो अधूरा फील करता है और साथ होता है तो पूरा करता है। एक दूसरे को जो एक एनर्जी मिररिंग बहुत शुरू है। और मुझे श्रमा ऐसा लग रहा है ना कि ये सब आपके मैनिफेस्टेशन का असर है। आप एट नंबर, ये ये जो नंबर है ना वही दिख रहा था, वही दिख रहा था रीडिंग में।
मुझे लगता है कि आप सन सैल्यूटेशन सुबह उठ के सूर्य नमस्कार या सूर्य अर्घ कुछ ऐसा कर रहे हो। सेकेंडली आप अपने हार्ट चक्रा के ऊपर काम कर रहे हो, आप मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो, चक्रा बैलेंसिंग और यस फोटो मैनिफेस्टेशन या कुछ भी मैनिफेस्टेशन टेक्निक आप यूज़ कर रहे हो जिसका असर बहुत ज़्यादा गहरा हो रहा है, बहुत ज़्यादा गहरा। लेकिन अगेन एक ट्रिगर वार्निंग है कि आप अगर कांटेक्ट में हो तो फ़िलहाल इस सिचुएशन को बहुत प्यार से ही हैंडल कीजिए। अभी का अभी इसी सिचुएशन में मुझे लगता है कि मार्च में ही सारी चीज़ें खुलने वाली हैं कि जैसे नंबर्स आ रहे थे थ्री, तो मार्च में चीज़ें खुलने वाली है। तो अभी इस सिचुएशंस में ना आप एकदम ही एकदम डिसीजंस पे जंप करना प्लीज़ अवॉइड कीजिए। बहुत कम वक्त रह गया है, लेकिन कुछ वक्त अभी इतना वक्त आपने गुजार लिया, बट एक कुछ दिनों के लिए सही आप अपने ऊपर कंट्रोल कीजिए। आप अपनी तरफ से मैनिफेस्टेशन कीजिए, शांत रहिए, मेडिटेशन कीजिए, ज़रूर कीजिए, अपने आप पे ध्यान दीजिए, अपने आप पे ध्यान दीजिए। ये क्या, ये अगर आए हैं बात करें तो फिर प्यार से बात कीजिए। अभी का अभी कोई भी चीज़ के लिए आ, कुछ भी क्वेश्चनिंग या आ, कुछ भी ऐसा सवाल जवाब मत कीजिए, क्योंकि बहुत एनर्जी ना बहुत डिस्टर्बिंग है, बहुत डिस्टर्बिंग। तो इसमें आपका अगर साथ या सपोर्ट मिल जाए तो वो इंसान मतलब ना सपोर्ट के बारे में सोच सकता है, नहीं तो वही चीज़ जैसे सामने से रिफ्लेक्ट हो रही है, जैसे आर्ग्यूमेंट्स, मिसअंडरस्टैंडिंग, कंट्रोल, ये अगर आपसे भी मिला तो फिर वो उनको लगेगा कि फिर नया क्या है, खास क्या है, वो चीज़ फील हो सकती है। तो जस्ट बी केयरफुल कि आप जस्ट अगर बात भी हो जाए तो शांति से और प्यार से बात करें। मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि आप उनके सामने झुक जाए, जो भी हो चलेगा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं, कुछ भी सिचुएशन को प्यार से हैंडल कीजिए। तो ये थी रीडिंग, आई होप आपको कुछ गाइडेंस मिली हो। लिटरली <laughs> बहुत रोमांटिक और पॉजिटिव फीलिंग है। Thank you universe, thank you universe and thank you universe.